इसके मामले तेजी से बढ़ने पर अब केंद्र सरकार ने उसको लेकर एडवाईजरी जारी कर दी है पूरी तरीके से जो सतरकता है वो बरतने को का गया है हाला कि नया वेरियंट पिछले वेरियंट की तुलना में कम खतरनाक बताया जा रहा है फिर भी सावधानी इसलिए जरूरी है और इसलिए केंद्र सरकार की तरफ से एडवाईजरी इसको लेकर जारी कर दी गई है अब आपको ये बताते हैं कि आखिर इस कोरोना के नय वेरियंट यानि की JN.1 के लक्षन क्या है इसके अलावा हलका बुखार भी चड़ जाता है और तेज खासी की शिकायत भी यहाँ पर हो सकती है इतना ही नहीं पेट खराब होना भी इसी वेरियंट का एक बड़ा लक्षन हो सकता है कोरोना के नय वेरियंट में सिरदर्थ की भी शिकायत हो सकती है अब ये वो लक्षन है जो अगर आपको लगता है कि आपको या आपके परिवार के किसी भी सदस्य को मैसूस हो रहे हैं तो जरूर इससे बिलकुल लाइट लिने की जुरत नहीं है डॉक्टर के पास जरूर जाना चाहिए अब देश में कोर्ना के आक्टिव के सिस्का अगड लगों बाइट जा रहे हैं लोगों से मिल रहे हैं तो वो खुद का खयाल रख सकेैं को लेकर एक वापिर से स्वास्ति भाग ने अलेट जारी किया है इसको लेकर मुझबपर्पुर के भी तमाम अस्पतालों को अलेट जारी किया गया है इस वक्तम सदर अस्पताल में है और सदर अस्पतालों में भी जो है वह को लेकर लोगों को अलेट कर दिया गया है और जो आदेश दिये गए हैं कि जितने भी जीले के अस्पटाल है उन सभी जो पर सो आइटे पिस्यार जांच जो है वह होना है हालां कि आगे चल कर जो है लोगों को तमाम वो जो गाइडलाइन जो पुराने एसोपी थे उसे फॉलो करना यानि मास्क लगाना है और आप देखेंग से लेकर अब तक कोरोनवाइरस लगातार अपना रूप बदल रहा है और बेशी के मादम से आज सबेर में भी हम लोगों सब्लों को इस्टसन किया है कि आटी पीसी आइक टेस्ट करना है एक सो टेस्ट सब्ज़गा करना है अंडए टेस्ट और इसको बाद में बढ़ाना और 2019 से लेकर अब तक कोरोना वारिस लगातार अपना रूप बदलता रहा है बार बार उसके नए नए वेरियंट सामने आ रहे हैं और JN.1 वेरियंट भी एक नए वेरियंट है जो ओमिक्रॉन स्ट्रेंज से निकला है इसके बारे में और जानकारी आपको ग्राफिक्स के जर केस इसका सामने आया था जिसकी जानकारी मिली थी लेकिन उसके बाद आप देखिए सबसे तेजी से जो वेरियंट है वो यही फैलने वाला है और इसलिए यह माना जा रहा है कि आने वाले समय में जादा दिक्कत ना हो जाए कोरोना के 15-29 स्विस मलरीजों को बिमार करने के लिए यही जिम्मदार है चीन और ब्रिटन में भी यह फैलना अब शुरू हो चुका है इसके अलावा इसके बारे में जानकारी यह है कि डब्ली एचो ने वैक्सीन को इसके लिए कारगर बताया जो एक अच्छी खबर के रूप में भी देखा जा सकता है यह वो तमाम जा रहे हैं और सवाल यह भी है कि JN.1 वेरिंट कितना खतरनाक है तो हाला कि अभी तक यह कहा जा रहे है कि पहले की मुकाबले यह बहुत जादा खतरनाक नहीं है